नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूँ आपके लिए इस वक्त की ताज़ा खबरें। पेट्रोल व डीजल पर निर्भरता कम करने के इरादे से केंद्र सरकार ने वाहनों में हाइड्रोजन प्रयोग शुरू कर दिया है। बुधवार को केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाली कार से संसद पहुँचे थे। इस कार का नाम मिराई है। गाड़ी को संसद तक लाने के लिए एक विशेष अनुमति जारी की गई थी। नितिन गडकरी ने कहा कि पेट्रोल, डीजल व गैस आदि की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं और इससे प्रदूषण भी होता है। नई पहल से प्रदूषण को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि जल्द ही ये गाड़ी देश में आ जाएगी। इस तकनीक में ग्रीन हाइड्रोजन का प्रयोग किया गया है, जो कि पानी से उपलब्ध होता है। अब देश में ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण शुरू होगा। इससे आयात पर अंकुश लगेगा और रोजगार को भी नए अवसर प्राप्त होंगे। नितिन गडकरी ने कहा कि जल्द ही देश में ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन शुरू कर दिया जाएगा। वाहनों के लिए आसानी से हाइड्रोजन उपलब्ध हो, इसके लिए नए स्टेशन तैयार किए जाएँगे। इससे देश का आयात भी बचेगा। यूक्रेन पर रूसी हमला शुरू होने के शीघ्र बाद यूक्रेनी सरकार और सैन्य एजेंसियों द्वारा उपयोग किए जाने वाले सैटेलाइट नेटवर्क पर हुए साइबर हमले के कारण यूरोपीय देशों के हजारों लोगों को ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन पर प्रभावित हुए थे। सैटेलाइट के स्वामित्व वाली कंपनी ने बुधवार को यह खुलासा किया है। अमेरिका की कंपनी वायासेट ने बताया कि इस इस बात का खुलासा किया कि किस तरह साइबर हमले को अंजाम दिया गया, जो अब तक किसी भी युद्ध के दौरान किया गया सबसे बड़ा साइबर हमला है। कंपनी ने इस हमले के व्यापक प्रभाव के बारे में सभी को जानकारी भी दी और इसे साझा किया। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए संसद और राज्य विधानसभाओं में उन्हें आरक्षण दिए जाने पर जोर दिया है। साथ ही लैंगिक आधार पर भेदभाव किए बगैर सभी बच्चों के लिए समान संपत्ति के अधिकार का आह्वान किया है। उन्होंने कहा है कि विधानसभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण का मुद्दा चर्चा में रहा है, लेकिन ये किसी भी वजह से उम्मीद के मुताबिक आगे नहीं बढ़ रहा है। नायडू ने कहा कि महिला सशक्तिकरण का न केवल उनके स्वयं के जीवन पर बल्कि परिवार और समाज पर भी व्यापक प्रभाव पड़ेगा। उपराष्ट्रपति ने कहा कि समावेशी विकास के लिए महिलाओं, युवाओं और ग्रामीण भारत पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। सरकार ने बुधवार को चार फिल्म मीडिया इकाइयों, फिल्म प्रभाग, डीएफएफ, एनएफएआई और भारतीय बाल फिल्म सोसाइटी सीएफएसआई के राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम एनएफडीसी में मर्ज करने की घोषणा की है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के वृत्तचित्रों और लघु फिल्म के निर्माण, फिल्म समारोहों और आयोजन के फिल्म के संरक्षण का कार्य एनएफडीसी को हस्तांतरित किया गया है। एक सरकारी आदेश में कहा गया कि विभिन्न गतिविधियों के दोहराव को घटाने और सार्वजनिक संसाधनों का बेहतर उपयोग सुनिश्चित करने के उद्देश्य से यह फैसला लिया गया है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।